हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ रुची और डो इट बित रुची में आपका स्वागत है आज मैं आपको बताऊंगी कि साबू दाना के बड़ा कैसे बनते हैं वो भी ब्रत के लिए तो पर आईए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं साबू दाना बड़ा बनाने के लिए मैंने आपर आधी कटोरी साबू दाना लिया था इसको दो कटोरी पानी डाल करके दो से तीन गंटे के लिए भिगो दिया था और जो एक्स्ट्रा बॉटर है उसको हम निकाल देंगे और फिर उसके बाद हम ये साबू दाना ले लेंगे हम चेक कर लेंगे कि हमारा साबुदाना उंगली से दबाने से दब रहाए तो मैं सो रहा है अच्छे से इसका मतलब साबुदाना हमारा फूल चुका है यहाँ पर मैंने दो उबले हुए आलो लिये हैं इनको मैंने ग्रेट कर लिया था और यहां पर आधी कटोरी मुंफली के दाने लिये थे रोस्टिड मुंफली के दाने थे इनको मैंने मिक्सी के जार में दरदरा पीस लिया था दो हरी मिर्च हैं चौथाई छोटी चमच काली मिर्च का पाउडर लिया है और नमक मैंने सैंधा नमक लिया है ब्रत वाला नमक है अगर आप इसको ब्रत के लिए नहीं बना रहे हैं तो आप साधा नमक भी डाल सकते हैं धनिया पत्ता डाल देंगे और अब इसको हम अच्छे से मिला करके इसका एक डो तैयार कर लेंगे डो हमारा तैयार है अब हम अपनी हतेलियों में थोड़ा सा तेल लगाएंगे और फिर इसके बाद हम अपने बड़ा बना लेंगे बड़े का सेप आप अपने अंसार दे सकते हैं आपको छोटा चाहिए कि बड़ा चाहिए उसे साफ से आप इसका सेप दे सकते हैं हमारा जितना बचा हुआ डो है इसके भी हम बड़े बना करके तैयार कर लेंगे बस बड़े हमारे बन चुके हैं सारे बड़े हमने बना लिए हैं अब हम गैस पे कड़ाई रख देंगे उसमें ऑईल रख देंगे गरम होने के लिए इस तरीके से चैक कर लेंगे हीर जा हमारी हतेली पे आने लगेगी तो हमारा ओइल गरम हो चुका है इसका मतलब है अब हम अपने बड़े डाल देंगे फ्राइ होने के लिए तेल काफी अच्छे से गरम होना चाहिए तेल कम गरम होगा और हम अपने बड़े डाल देंगे तो ये तेल भी काफी जादा अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूदें इसी तरीके से हम सेक लेंगे अपने बड़े बस बड़े हमारे सिख चुके हैं अब इनको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे थोड़ा सब हम अपनी कल्ची को रोग देंगे जिसी की जो इनमें एक्स्टर तेल लग जाता है वो कड़ाई में ही बापस चला जाएगा बाकी बचे हुए बड़े हैं इनको भी हम डालके दौनों तरफ से पलटते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक हम फ्राय कर लेंगे बड़े हमारे ये फ्राय हो चुके हैं इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे आप देख सकते हैं बड़े हमारी कितने बढ़िया क्रिस्पी बन करके तैयार हुए हैं तोड़के दिखाती हूँ ये अंदर से काफी सॉफ्ट होते हैं उपर से बहुत क्रिस्पी आप एक बारेने जरूर ट्राई करें